नमस्कार दोस्तों, welcome to Nitya Exam Pointer. Nitya Exam Pointer में सभी का स्वागत है भाई। नागरिक शास्त्र, जिसमें हम लोग देखेंगे अगला टॉपिक लेसन नंबर 8, और ये होगा राज्य के कार्यों की जो कामकाज के सिद्धांत हैं। उसमें हम लोग देखेंगे उदारवादी और मार्क्सवादी सिद्धांत। ठीक है, चलिए तो आज का जो ये क्लास है हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो राज्य के कामकाज का पहले हम लोग देखते हैं उदारवादी सिद्धांत। तो जो मध्य युग था, मध्य युग के जो राजनीतिक, आर्थिक और धार्मिक अत्याचार थे उसके खिलाफ क्या हुई, एक प्रतिक्रिया पैदा हुई थी। और इस प्रतिक्रिया के विचार का प्रतिनिधित्व कई विद्वानों ने किया, जैसे उसमें से एडम स्मिथ थे, बेंथम थे और हर्बर्ट स्पेंसर थे और कई सारे विद्वानों थे। तो इन विद्वानों के विचारों को क्या किया गया कि एक सामूहिक उदार विचारधारा नाम यहाँ पर दे दिया गया था। तो प्रारंभ में जो उदार विचारक थे, उदार विचारकों ने पुलिस राज्य या दमनकारी राज्य के विचार का प्रस्ताव दिया था प्रारंभ में, तो ये आपको ध्यान में रखना है। तो इसका अर्थ ये है कि इन उदार विचारकों ने राज्य के कुछ हिस्से में कुछ गिने चुने महत्वपूर्ण कार्य जो है यहाँ पर दिए थे, ठीक है, राज्य के हिस्से में। तो राज्य को सामाजिक या आर्थिक कार्य करने से यहाँ पर क्या कर दिया था, मना कर दिया था। ठीक है, तो आलोचनात्मक उदारवाद को फिर क्या कहा गया, आलोचनात्मक जो उदारवाद हुआ उसको राज्य की गैर हस्तक्षेप नीति का यहाँ पर सिद्धांत भी कहा जाता है। तो इस सिद्धांत के अनुसार क्या है कि राज्य को आर्थिक क्षेत्र में हस्तक्षेप करने और सामाजिक कल्याण कानूनों को लागू करने का कोई अधिकार नहीं है, जिन्हें आप जो है नीचे फिर आप विस्तार से पढ़ने वाले हैं। तो आइए हम लोग देखते हैं कि शास्त्रीय उदारवाद या नकारात्मक उदारवाद के अनुसार राज्य के प्रमुख कार्य में से कौन कौन से हैं। तो इसके अनुसार जो राज्य के प्रमुख कार्य हैं वो हैं जान माल की सुरक्षा करना। ठीक है, तो नकारात्मक उदारवाद कहता है कि भाई उसको क्या होना चाहिए, नागरिकों की जो जान है और माल है सारी चीज़ों की यहाँ पर रक्षा करनी चाहिए, कानून और व्यवस्था की स्थापना करना चाहिए और बाहरी हमलों से भी क्या करना चाहिए, सुरक्षा प्रदान करना चाहिए और क्या करना चाहिए, न्यायपालिका का संगठन भी करना चाहिए। तो ये नकारात्मक उदारवादी के अनुसार जो है ये राज्य के कुछ कार्य हैं। कुछ और कार्य के अनुसार देख लेते हैं। तो भेदभावपूर्ण उदारवाद ने निंदात्मक राज्य की बहुत जो है अवधारणा पर यहाँ पर जोर दिया था। इसका अर्थ है कि राज्य में मुख्य रूप से क्या होना चाहिए, व्यक्तियों की रक्षा करना है। राज्य का मुख्य काम क्या है, व्यक्तियों की रक्षा करना। जबकि राज्य का यह कर्तव्य है कि वह बाहरी मामलों और सहयोगियों द्वारा हमलों से व्यक्तियों को क्या करे, सुरक्षा प्रदान करे। और यह भी राज्य का कर्तव्य है कि वह क्या करे, फर्जी अनुबंधों से सुरक्षा भी लोगों को प्रदान करे। ठीक, तो ये है इनके अनुसार कार्य।
अब हम लोग अगला देखते हैं कि जो समकालीन उदारवाद है या फिर सकारात्मक उदारवाद है उसके अनुसार राज्य के कार्य क्या क्या होते हैं। तो जो पुरानी उदारवाद थी, पुरानी उदारवाद ने राज्य को एक निंदनीय राज्य के रूप में यहाँ पर देखा, लेकिन जैसे जैसे समय बीतता गया तो उसके साथ साथ में क्या हुआ कि उदारवाद में बहुत महत्वपूर्ण बदलाव आया और समकालीन उदारवाद की अवधारणा पुरानी उदारवाद की तुलना में क्या हो गई, यहाँ पर ज़्यादा लोकप्रिय हो गई। तो जो शास्त्रीय उदारवाद है उसकी अवधारणा को कई देशों में लागू किया गया था। इस अवधारणा को व्यक्तिवादी अवधारणा भी कहा जाता है। तो वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपको यहाँ पे भी ध्यान रखना है। इस अवधारणा के व्यवहारिक अनुप्रयोग के जो है काफ़ी भयानक यहाँ पर परिणाम भी देखने को मिले थे। तो उत्पादन और पूंजी या धन के साधन कुछ के हाथों में केंद्रित हो गए थे, ठीक है, तो ये ध्यान में रखना है। और आम लोगों की जो स्थिति है वो बहुत ही दयनीय हो गई, क्योंकि जो पूंजीपति थे, पूंजीपतियों ने अपने निजी लाभ के लिए क्या किया, उनका यहाँ पर शोषण किया था। तो एक निंदनीय राज्य की धारणा और एक राज्य के गैर हस्तक्षेप की नीति के ऐसे बुरे परिणाम थे कि कई उदारवादी विचारकों ने आर्थिक क्षेत्र में राज्य के हस्तक्षेप की नीति का फिर क्या करने लगे, यहाँ पर समर्थन करने लगे, ठीक है। और राज्य द्वारा सामाजिक कल्याण कार्यों पर यहाँ पर क्या दिया गया, तो वो जोर धीरे धीरे दिया जाने लगा। तो आइए हम लोग देखते हैं कि सकारात्मक जो उदारवाद था उसके अनुसार राज्य के कार्य क्या क्या होने चाहिए। तो उसके अनुसार जो कार्य है वो है अन्य देशों के साथ महत्वपूर्ण संबंध स्थापित करना, शिक्षा का प्रसार करना, गरीबी दूर करना, सार्वजनिक व्यवस्था और सार्वजनिक स्वास्थ्य और चिकित्सा सहायता प्रदान करना, सामाजिक सुरक्षा, श्रम नियम बनाना, कृषि का विकास करना, ट्रेडिंग उद्योग और वाणिज्य का विनियमन करना, सार्वजनिक सुविधाओं का यहाँ पर प्रावधान करना और नैतिक और सामाजिक सुधार करना, मनोरंजक सुविधाओं का निर्माण करना और प्राकृतिक संसाधनों का विकास करना, ठीक है। तो ये था जो कुछ सकारात्मक उदारवादी थे उनके अनुसार कार्य, ठीक। चलिए अब हम लोग देखते हैं कि जो लोक कल्याणकारी राज्य है उसके कार्य क्या क्या होते हैं। तो जो लोक कल्याणकारी राज्य है उसका कार्य जो है काफ़ी व्यापक है, काफ़ी व्यापक है। तो जो व्यक्तिवादी विचारक हैं वो राज्य के कार्यों को दो वर्गों में बांटते हैं। एक तो ये है कि राज्य के अनिवार्य कार्य और दूसरा क्या है, राज्य का ऐच्छिक और लोक कल्याणकारी कार्य, ठीक है। तो जो ऐच्छिक कार्य और लोक कल्याणकारी राज्य के जो समर्थक होते हैं विचारक, इस वर्गीकरण में वो विश्वास नहीं करते। वो जनहित में किए जाने वाले सभी कार्यों को आवश्यक और क्या मानते हैं, अनिवार्य मानते हैं। तो इस दृष्टि से जो लोक कल्याणकारी राज्य के जो प्रमुख कार्य हैं वो निम्न या नीचे दिए गए हैं, उसको आइए हम लोग देखते हैं। तो पहला है नागरिक स्वतंत्रता, ठीक है। तो कल्याणकारी राज्य का जो आदर्श है वो है लोकतंत्रीय व्यवस्था में भली प्रकार प्राप्त और पूरा किया जा सकता है, ठीक है।
तो लोकतंत्र में नागरिक स्वतंत्रता क्या करनी चाहिए, दी जानी चाहिए और राज्य को चाहिए कि वह अपने नागरिकों को विचार, अभिव्यक्ति, सम्मेलन, संगठन, आने जाने, बसने, व्यवसाय करने की क्या करे, पूर्ण स्वतंत्रता प्रदान करे। इससे ही क्या होगा कि लोक कल्याणकारी राज्य की व्यवस्था का औचित्य सही होता है। दूसरा जो है वो है स्वास्थ्य की व्यवस्था करना। तो लोग रोगों की रोकथाम करना, टीके की व्यवस्था करना, चलते फिरते औषधालयों की व्यवस्था करना, नशीली वस्तुओं की बिक्री पर रोक लगाना, निर्धन लोगों की मदद करना, ये सारे काम। अगला है सामान्य ज्ञान में वृद्धि करवाना। तो कुछ लोगों का कथन है कि जो लोक कल्याणकारी राज्य है को सामान्य ज्ञान वृद्धि के साधनों की क्या करनी चाहिए, व्यवस्था करनी चाहिए। ऐसा करके राज्य नागरिकों के जीवन स्तर को ऊंचा उठा सकता है। अगला जो कार्य है वो है सार्वजनिक शिक्षा की व्यवस्था करना। तो यदि राज्य के नागरिक सुसंस्कृत होंगे या शिक्षित होंगे तो वो राज्य भी क्या होगा, वो राज्य भी मजबूत होगा। अतः राज्य को शिक्षा के विभिन्न साधन उपलब्ध कराने चाहिए और ऐसी व्यवस्था हो कि सभी को शिक्षा प्राप्त करने का क्या हो, अधिकार और अवसर प्राप्त हो सके। ठीक है, तो ये चीज़ें यहाँ पर हो जाएंगी। अगला है श्रमिकों का कल्याण। तो जो लोकहितकारी राज्य है उसके समर्थकों का ये कथन है कि राज्य को ऐसे साधनों को प्रोत्साहन देना चाहिए जिससे कि श्रमिकों को अधिक से अधिक हित यहाँ पर संभव हो। अगला है आंतरिक शांति और व्यवस्था की स्थापना करना। तो जब तक राज्य में शांति व्यवस्था स्थापित नहीं होती है तब तक राज्य के नागरिक प्रगति बिल्कुल भी नहीं कर सकते हैं, तो उनका जीवन भी सुरक्षित नहीं रहेगा। तो शांति व्यवस्था के लिए कानूनों का बनाना, उनका पालन कराना और उल्लंघन करने के लिए दंडित करना, ये सब क्या है, ये सब राज्य के कार्य हैं। तो इन कार्यों को भी भली प्रकार से संपन्न करने के लिए राज्य को क्या करना चाहिए कि सरकारी कर्मचारियों, न्यायालय, पुलिस आदि की व्यवस्था करनी चाहिए और वो राज्य करता है। अगला जो कार्य है वो है बाहरी आक्रमण से रक्षा करना। तो राज्य की और राज्य के नागरिकों को बाहरी आक्रमण से सुरक्षा करना ये क्या है, ये भी राज्य का ही कार्य है। यदि राज्य बाहरी आक्रमण से रक्षा करने में असमर्थ रहता है तो उसके परिणाम स्वरूप क्या होता है, उसका अस्तित्व ही समाप्त हो जाता है। अतः बाह्य आक्रमण से समुचित सुरक्षा क्या होती है, आवश्यक है। समाज सुधार के कार्य करना। तो जो लोक कल्याणकारी राज्य है उसका लक्ष्य क्या होना चाहिए, व्यक्तियों को न केवल आर्थिक वरन सामाजिक कल्याण भी होता है। ठीक है, लोक कल्याणकारी राज्य में। तो इस दृष्टि से राज्य के द्वारा मद्यपान, बाल विवाह, छुआछूत, जाति व्यवस्था, इन जो सारी सामाजिक कुरीतियाँ हैं उनको दूर करने के लिए क्या करना चाहिए, उपाय किया जाना चाहिए। ठीक है, तो अभी तक हम लोगों ने देखा नकारात्मक उदारवादी, सकारात्मक उदारवादी और जो लोक कल्याणकारी राज्य हैं उनके कामकाज क्या होते हैं या फिर उनके कार्य क्या हैं। ठीक है, चलिए तो आशा करते हैं उसमें से आपको कुछ ज़रूर समझ में यहाँ पर आ गया होगा। तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है चार ऑप्शन देके कि इनमें से कौन लोक कल्याणकारी राज्य का काम है जो कि नॉर्मली आपके एग्जाम में पूछा जाता है, तो उसमें से अब आप जो है यहाँ पर टिक लगा सकते हैं कि हाँ भाई ये लोक कल्याणकारी राज्य के काम है। ठीक है, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप लोग ऐसे ही बने रहिए। जय हिंद, जय भारत।